कि ओके तो आज की लेक्ट्सर के अंदर हम स्ट्टी करने वाले कि जो भी हमने फंक्शानitub बनाई थी हमारी हुआ थीक है ऐड़ जिकर दिकाणा लिए होता है अइकन सेट करने होते है पेज़ को सेट अप करना होती हो तो वह साली चीजे थी अब हम क्या गलए कि उसको डिलय करना है उसको अपडेट करना है ताकि मैं एक पूरी चीज आपको वहाँ पर बता रहा हूं उसके बाद हम login सिस्टम पर चले जाएंगे ठीके जहां पर login किस तरीके से होता है ठीक है उसके बाद आपको बात बताने वाला हुत तो पहले तो आपको ये फॉर्स टो फॉलब होता है उसके बात आपको इसे भाद लोगिन की सकते हो ठीक है पहले में क्या अगरवा रहा हूं यहां पर जो भी आपको बेज दिखाई ले रहा था कि a तो इस तरीके से हमें डेटा फॉर्म दिख रहा था और यहां पर हमने सब्सक्राइब चेंजिस किया हुआ था और व्यू एड्मिन के अंदर डेटा आमी शो भी हो रहा है अब जिस पे भी में क्लिक करूंगा तो उसकी इमीज भी दिलिच हो जानी चाहिए उसका डेटा भी है तो घ्यू चाहिए तो डिल्pling की प्रोसेस उसी पेज के अंदर करनी है जैसे कि मैंने आपको बदाए इन्दर तो पहली प्रोसेस आपको क्या जाडर रही है пап क्लिक करें तो उसके साथ मूचा पास करना और उसिंदर तो पहले आपको क्या कर्वाना पड़ेगा इस पेज इसका नाम viewadmin.php उसके बाद question mark और क्या करना है आपको कौनसी action लेनी है तो action नाम कुस भी आप बलग से बना सकते हैं ठीक है जैसे हम आगे पॉर्ट सोगे वैसे ही action में यहां पर दे रहा हूं delete ठीक है delete देने के बाध मुझे यहां पर देना पड़ेगा उसकी ID!.. मह governments को मुझे delete करवाना है खेएए生 को उसकी ID आपको क्या बोध मिलेगी मैंने हैं आपको यहां पर दीर्टमूस की ID कakah Chief पैज नहीं कर वाया है तो उसके लिए मुझे यहां पर क्या करना पड़ेगा ने कि टेबल के अंदर मुझे फूर्टना पड़ेगा पहले तो लिखते हो पहली बार को यहां पे question mark आ जाता है और दूसरी बार यहां पे end और दूसरी बार भी end पहली बार ही question mark आएगा उसके बार यहां पर आपको पास करनी है उसकी ID तो मैं यहां पर कुछ भी दे सकता है उतनी तरीके से ना ठीक है और loop already use हो रही है मतलब गुम रही है तो automatically आपको उसके अंदर जो भी data हो भी आपको मिल रहा होता है तो मैं क्या करूंगा इसके अंदर जो कॉपी किया है इसको मैं यहां पर रख दिया और यहां पर मुझे सिफ रखना है admin ID अब जिस किसी भी भी record करने हो पर मैं click करूंगा तो उसकी admin की ID जो भी होगी वो मुझे मिल जानी चाहिए ठीक है तो मैंने इस पर reload किया जैसे मैं click करूंगा तो यहां पर दो नंबर के ID थी भी गई इसके पर click किया तो मुझे एक तीन नंबर के ID भी गई मुलब data हमारा page load हो रहा है और सही से आप ही रहा है ठीक है अब मुझ पर क्या करना है कि जो भी ID हमने URL के अंदर पास करवाई थी तो उसके लिए delete करने के लिए मुझे यहां पर क्या बनाना पड़ेगा एक function बनाना पड़ेगा पर is set के अंदर dollar underscore gate के अंदर मुझे यहां पर क्या मिलदा है action के अंदर delete मिल रहा है ठीक है अगर मुझे delete मिल रहा है तो उसके अंदर से मुझे ID phase करवा के मिलनी चाहिए उसकी की मैंने बनाई थी यहां पर आई गी टीजेटा मुझे मिल रहा है कि नहीं मिल्धा हूँ मैं यहां पर check कर रहा हूँ ठीक है यह data मुझे यहां पर मिलना चाहिए ठीक है अब गे शैनल्स बनाना पर कि अच 2018 सजुस्च L Okay, help you can आपको लिखनी रहा तो देखनी के लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसकी जो हैडर फाइल थी उसको यहाँ पर कमेंट देगे पड़ेफिश ताकि आपका पीज हो नार्मल हो जाएगा नॉर्मल होने के बाद आपको यहां पर देखो डेटा दिखाए देखाए देखाए अगर यहां पर आप कुछ भी चेंजिस कर रहे हो तो आपको यहां पर तीन की जबर दो मिलना चाहिए तो यह सही हो रहा है मनलब आपको जो भी डेटा था वह आपको आप इस फंक्शन के आप चाहर है तो चाहने के बाद आपको क्या करना है तो पहले इमीज को भी डिलीट करना पड़ेगा ना तो इमीज के लिए आपने यहां पर देखाए तो इमीज को लाने के लिए पहले आपको डेटा वहां से फैच करवाना पड़ेगा तो उसके लिए भी आपको क्वेर को यहां पर क्या करना है आपको fire करवाना है मास्कुलाइक वेरी connection और यहां पर आपको इमेज़ बिलीट करवा नहीं है तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर अनलिंक नाम का information यूज करना पड़ेगा और आपकी images कहां पर पड़े तो भी images नाम के पॉल्डर के अंदर कहां पर है Q2 के अंदर आपने फील्ड का नाम रखा है image लिए फवाज के अंदर जाएगा जो भी image का नाम मिलेगा उसको क्या कर देगा डिलीट कर देगा ठीक है अब क्या करना है image अंदर मेंसे डिलीट हुए डेटाबेस मेंसे अभी डिलीट ही हुए तो उसके लिए आपको अलग से क्वेरी लगानी पड़ेगी ठीक है उस क्वेरी को मुझे यहां पर इस तरीके से लिखना पड़ेगा delete from table का नाम वेर ठीक है उस फिल्ड का नाम कहां पर आपको मैच कर वानी वो dollar id ठीक है और यहां पर आपको देदेना है mysqli underscore query के अंदर connection ठीक है उसके बाद यहां पर चुछी अगर आपकी query सही से delete हो रही है सब कुछ तो यहां पर मैंसेज भी लिख के अगर नहीं हो रही है तो एल्स के अंदर मैसेज में मैसेज 1 में यहां पर error मैसेज करके आपने कुछ print करवाया है तो मैं अपनी तरीके से करवाया है यहां पर हमने करवाया है यह रहा है तो इसको में copy करके यहां पर हमारी चो टैबल है उसके नीचे पर print करवा सकता हूँ तो यहां पर success message तो यहां पर मैरे पास आजाएगा error message और यहां पर success process तो यहां पर मैं दे सकता हूँ something wrong ठीक है इस तरीके से भी message पास हम करवा है तो देखते है हमारा डेटा सहीज से delete पो राइक लिवड़ा ओके यहां पर मैंने जो file include हटा ही कमेंट दी तो इसको मैं वास्ट कर देगा हूँ ठीक है जैसे में यहां पर reload करूँगा तो यहां पर अब जिसके भी मैं क्लिक करूँगा केवल पर क्लिक करूँगा तो इस तरीके से आपको डेटा को डिलिए तो हमारी देटनि कर आप करना मिए तो आपको डिलिवे था कि वहलन में इस कि पर Warוד की कोई ओठ देटना चाहिए तो आपके जैसे में क्लिक कर रहा हूँ तो हम कहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगि हमारे ह 판 के अंदर ढो वासके हम देटा को अपडेट करेंगे तो हमें पासवर्ड अपडेट नहीं करने, भाकिकी सारी चीज़ें हमें अपडेट करने भार यहां पर सेव की जगह आजाना चाहिए हमारे पास अपडेट नाम का बिदन, सारा कोसोई पे इप कंडिशन ही लगा नहीं सब जब तो देखते पहले तो इस पेज के अंदर आना है तो इस पेज का नाम यहाँ पी चया था है जैसे हमने लिक हैंदर पास करवाई टी वैसे ही हुग अप डेट के अंदर भी आईडी पास करवाने पढ़ेगी अब देक इस पे भी मैं क्लिक कर रहूं तो डेटा मेरा यहाँ पर एडीट को राम मतलब डेटा आ रहा है कि मनलब उसे ID मिलेगी तो मैं दो रेकोड वहां पर डाल रहा हूं ठीक है तकी आपको अच्छे से हो समझ में आ जाए ठीक है जोगी अमने डेटा डिलीट किया था उसका नाम में यहां पर डाल रहा हूं ठीक है इस तरीके से पास्वर्ड में ने 12345 क्योंकि MD5 में करनोट होगा तो पता नहीं चलेगा कि इस पॉम में जा रहा है ठीक है यहां पर मैं कर रहा हूं यहां पर कोई भी इमेज सेलेक्ट करवा रहा हूं ओके नेक्स्ट अप्टैटीटीट कि इस को मैंने से जैसे सब्सक्राइब किया तो रेकॉर्ड इंसरे सब्सक्राइब कर रहा है तो जैसे में इस पर क्लिक करूगा तो मुझे आईडी वहां पर मिलनी चाहिए चाहिए अब क्या करना है कि जैसे में इस पेज के अंदर आ रहा हूं तो मुझे सारा रेकॉर्ड मी जाना चाहिए और यहां पर में रखना पड़ेगा मुझे तो उसके लिए में जा रहा हूँ आप इस admin.php के अंदर यह function खतम होने के बाद यह function जहां पर भी आपका खतम हो रहा है उसके उपर उसके नीचे एक और function बनाना है इस set के अंदर डॉलर अंडर स्कूर गेट में action के अंदर अगर आपको edit मिल जा है तो इसके अंदर आप आ जाओगे और यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा डॉलर अंडर स्कूर पोस्ट में आपको यहां पर लिखना पड़ेगा इससरी आइट आपको डिटा उसकी जो ही नंबर होगा वो नंबर आपको यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर क्या ना पड़ेगा तो दिटा लाने के लिए क्वेरी में आपको बताई की सिलेट स्टार कॉम एडमीन वेर ठीक है यहां पर आज जाएगी आपके पास एडमीन आईडी ठीक है और यहां पर लिखनी पढ़ेगी सिंगल को अपने डॉलर राइगी जो भी आपको केट के पर में मिल गए ठीक है उ कूल की अप्लिए ठीक है अब ग्ये भी नेकर में लें में अदिश्य देटा को मिलने वाला एक स्थे जयादा कभी नहीं मिलेगा तो आपको आपको यहां पर सब्से पर ऊंदीत करुँम कर आपको थेकर है लिए क difí जहलीएत राइस पर task सने अतम आपको मिलन चाहत और को फ में यहां पर करूँगा ठीक तो में 37 लाइन के अंदर वो एरड दिखा रहा है माइस को लाइफ है चाहरे होगे यहां पर मुझे पास करोना बढ़े जा क्यों यूद्वार तो देखो यहां पर मुझे सारा का सारा रेकोर्ड मिल रहा है अब रेकोर्ड मिल रहा है तो मेरा काम भी एजी हो जाएगा मुझे जो भी चाहिए हो मुझे मिल जाएगा वहा से बना है कि यहाँ पर मेरे पास first name और last name दोनों अलग है और वहाँ पर मुझे name same मिल रहा है यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ तो इसको header को आपको अच्छी तरीपे से दीखे अब देखते हैं इसके मैं क्लिक कर रहा हूँ मैंने उसको print नहीं करवाया कहीं पर मैं इसलिए मुझे डिक नहीं रहा है तो वह एरेक पॉर्ड में वाफिस convert हो गया तो इसके यहाँ पर लिखना पड़ेगा अब देखते हैं जैसे मैं request करूँगा तो मुझे दोनों में से कोई एक record प्रिंट करना होँगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा तो इसके अंदर एरेक पोम में डेटा मिला है उसके गवाद मुझे यहाँ पर उसकी position लिखनी पड़ी अब मुझे चाहिए तो वन लिखना है अगर मुझे उसका नाम चाहिए तो जीरो लिखना है ठीके तो जो भी जैटा हमने यहाँ पर score करवाया है ठीके उसको मुझे कहां पर print करवाना पड़ेगा ठीके इन दोनों को मैं अटा रहा हूँ यहां से comment दे रहा हूँ देखने के लिए से ठ ठीके तो एक नेम मुझे कहां पर चाहिए यह फर्स नेम के अंदर तो यहां पर मुझे वेल्यू टेक के अंदर वेल्यू टेक के अंदर चेक करवाना है एफ इस सेट ठीक है इस सेट के अंदर आपको लिखना है डॉलर एफ नेम डेटा देटा ओफ जिरो मतल도록ー को सव्रेन मिल रही है अगर मिल रही है तो तो आपको यहां पे eco और f name data of zero लिखना पड़ेगा ठीक है जैसे आप लिखो के तो first name आपको बिल जाएगा वैसे आपको क्या चाहिए last name चाहिए तो वापिस इसको copy करना है और इस tag के अंदर यहां पे आपको कर देना सिर्फ वल तो first name और last name दोनों अपनी अपनी चगह पे है तो यहां पे इसे क्लिक करोगा money short ना करानी दोनों अलग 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 के आ जाएगा ठीक है तो वैसे ही मुझे क्या चाहिए अब email चाहिए ठीक है इसको मैं अटार हूँ अब आपको easily समझ में आ रहा होगा कहा पे आपको data में लगए तो आपको email को कही बर भी अलग या explore करानी की देटा है वो आपको कहा पर मिलेगा इसके अंदर qo e2 के अंदर मिलेगा तो वापीस आपको value take को copy करना है और email के अंदर रख देना है कि यहां पर value बदलेगी qo e2 कि इसके अंदर directly आपको data मिलना है इसके तरह कि आपको अलग या जोई आपको नहीं करवाना ठी इसके अंदर e का नाम आ जाएगा email तो कि email नाम की फिल्ट का data आपको चाहिए ठीक है यहां पर आपको मिल जाएगा email अब देखे email आपको directly मिलना चाहिए यहां पर email भी आ गया जिसके भी आप click करे वही data आपको यहां पर exactly open करके दे लेगा ठीक है password आपको नहीं चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसको condition के अंदर रखो if if के अंदर वापिस आपको क्या लिखना पड़ेगा ताकि वो server के साइड से दीखे गई नहीं ठीक है अगर update हो रहा होगा तो इस set के अंदर इस set के अंदर आपको रखना है Q$2E2 इसके अंदर आपको यहां पर मिल रहा है password या फिर आप तूसरी यहां पर इस तरीके से लिख चाहिए गेट के अंदर आपको यहां पर action में अंदर edit मिल रहा है अगर edit मिलेगा तो यह दिखना नहीं चाहिए तो यहां पर मैं लिख रहा हूँ not equal to edit होगा तभी तभी वो आपको दीखेगा वनना नहीं लिखे तो यहां पर देखा तो यहां पर देखा तो यह चैसे में इसको रिखें करूँगा तो password नाम की फिल्ड यहां से चली लेगी अब आपको male और female को भी चेक करवाना पड़ेगा तो उसके लिए मैंने आपको जैसे बताया था वैसे ही पीटे का use करना पड़ेगा तो यहां पर मिझे लिखना पड़ेगा अगर कुछ मिल रहा है तो उसको मुझे चेक करवाना पड़ेगा डॉलर क्यों इक्वल टू मेल के साथ अगर यह मैंच हो रहा है तो यहां पर मुझे इको के अंदर चक्त लिखना पड़ेगा जैसे में चक्त पर अगर मिल रहा हो है तो यहां आजाएका नहीं आएका वैसे है आपको क्या करना है female के अंदर किसी चीज़ को put करना है स्रिफ आपको यहां फे female दिखना है ठीके तो देखते male होगा तो मेला जाएगा फिमील होता तो इमें टिक हो गया जाएगा वैसी आपको रीडिंग, साइक्लिंग, के अंदर तो उसके अंदर थोड़ा different होता है आपको क्या करना होता है या आपनी string पॉर्वन ये इन स्टोर पूर्वक तो तो वही चीज में यहाँ पर कर रहा हूँ तो यहाँ पर लिखना पढ़ेगा $2E2 यहाँ आजएगा हॉबी के अंदर सारा डेट आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है उसको चेक करने के लिए आप अब होब है उसको यहाँ पर रख सकते हो ठीक है और अच्छे से देखने के लिए आपको इस header को comment देना पड़ेगा, ठीक आप देखते हैं, सारा data आपको किस form में मिलना चाहिए, array के form में मिलना चाहिए, यहाँ पर position उसकी fix नहीं रहने वाली, position आपकी fix रहेगी, नहीं, देखो, यहाँ पर जैसे इने click करूँगा, तो cycling पर यहाँ पर देखो, यहाँ पर click करूँगा, तो reading 0 पर देखो, यह fix हो नहीं रहा, तो आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, in underscore array का use करना पड़ेगा, तो उसका function का नाव आपने क्या दिया था, अब हो भी न, अब देखते हैं, अब हो भी याद रखना है, ठीक है, पहले आपको यहाँ पर condition देनी है, condition किस तरीके से अगर आपको उसके अंदर data मिल रहा है, तो ही वो उसके अंदर चाहेगा, मतलब यहाँ पर आपको लिखना है dollar, अब हो भी, ठीक है, मिल जोई है, तो आपको इसके अंदर एक और condition, उसके अंदर in underscore array लिखना है, ठीक है, इसके अंदर जो भी आपकी field है, यह वाली, ठीक है, यह आपके array के अंदर match हो रही है, अब हो भी के अंदर match हो रही होगी, तो यहाँ पर हो जाएगा, check, ठीक है, बनना नहीं होगा, जैसा है, व्यसा ही रहेगा, ठीक है, तो इस तरीके से आपको भी के अंदर check करवाना था, यही चीज में cycling एंदर भी रगते हो, यही चीज में music के अंदर, मुझे सिफ यहाँ पर cycling, reading था, वहाँ पर cycling करना है, और music था, वहाँ पर reading था, वहाँ पर music करना है, ठीक है, तो जैसे मैं इसको refresh करना है, तो यहाँ पर चोगी चीज हमारी होगी, उस select होके आ रहे हूँ, अभी तो यही नहीं आ रही है, तो इसको नहीं मिल रही है, ठीक है, तो header final वापीस इसको on क करेंगे, यहाँ पर check होके आ रहा है, reading और music, वापीस मैं वेक जा रहा हूँ, यहाँ पर में लिख रहा हूँ, cycling, cycling और music आना चाहिए, तो आ रहा है, ठीक होके, तो सही हो रहा है, वैसे ही आपको selected करवाना है, ठीक है, selected करवाने के लिए आपको, और कुछ नहीं करना, आप आपको just look already use होई रही है, ठीक है, आपको जिब चेक करवाना है, यहाँ पर, php के अंदर, if, dollar to ue, इस सेट लगाना पड़ेगा पहले तो, ue2 के अंदर, आपको, तो city भीना, city मिल रही होगी, तो, if के अंदर वापिस आपको लिखना है, dollar to ue2, ue2 of city, ठीक है, अगर यह city, मैं सो रही है, किसी value के साथ, मर्लब city data of y के साथ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, selected हो जाएगा, ठीक है, और कुछ आपको इसके अंदर नहीं करना, है, यही चीज़ आपको इसके अंदर लखनी थी, जो भी हमने आगे बताया था, ठीक है, यहाँ पर देखो, शूरत से लेखो क्या रहा है, और यहाँ पर आपको image, छोटी सी image लिखानी है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके अंदर प्यूंकि इसके set के अंदर आपको अगर dollar underscore get में, edit के अंदर, okay, editing आपके आजएगा, action, यहाँ एक्शन मिल रहा है, तो ही आपको image take, मतलब image लिखाए बनना ना देखाए, तो image के अंदर आपको src लिख देना है, और यहाँ पर आपको लिख देना है, dollar underscore ue2, उसके अंदर image का नाम मिलेगा, यहाँ पर नाम दे दो, उसकी height दे दो, ही हाइट आपको देना है, 40 या 50 दे सकते हो, 50 या 50 दे सकते हो, इसको close कर दो, अगर आपको edit मिलेगा, तो यह इसकी दिखाए गाए, बनना, नहीं दिखाए, बनना किस तरीके से दिखेगा, तो आपके यहाँ पर जैसे ही जा रहे हो, तो यहाँ पर आपको सब कुछ सही से दिख रहा है, तो अगर आप यहाँ पर edit करवा रहे हो, तो आपको image दिख रही है, अगर आप यह condition नहीं लिखते, यह condition नहीं लिखते, आपको image सही से दिखाएगे तो सही, पर जैसी आप उसको add करोगे ना, तो उस time पर image नहीं मिलेगी, तो इस तरीके से आपको दिखाता तो यह नहीं चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर क्या रख दी, condition रख दी, ठीके, अब आप जैसे एड करोगे तो इस तरीके से use edit होदा, ठीके data आता है, तो जैसे आप submit करोगे, जैसे इसको save की जगह का चाहिए, आप आपको update चाहिए ना, तो आपको क्या करना है, इसके उपर भी button के उपर ही आपको, या फिर, यह जो save है ना, इसके उपर ही हम एक condition भी लगाते हैं, ठीके मैंने जैसे आपको बोला था कि सब जगह आपको condition लगाने है, dollar underscore get के दे, action में, आपको यहाँ पर edit मिल रहा है, ठीके, आपको यहाँ पर save की जगह क्या मिलना चाहिए, अपको update मिलना चाहिए, ठीके, तो else के अंदर आपको यहाँ पर update कर देना है, ठीके, और यहाँ पर PHP को close भी तो करना पड़ेगा, उस bracket को, ठीके, तो सिफ्ट नाम को हमने change किया, और कोई चीज को हमने change नहीं किया, तो इसको मुझे लगाना पड़ेगा इस button के उपर, ठीके, यह नहीं चलेगा, ठीके, तो button को में यहाँ पर complete कर रहा हूँ, और इसके जैसा ही वापस को भी करके update की चुकर यहाँ पर रखता हूँ, यहाँ पर क्या आजएगा, शीफ, save की चुकर, अपडेट आजएगा, और यहाँ पर नौन इकोर रखता हूँ, देख देख, आगे update, ठीके, पेज वही का वही है, कुछ भी change इतनी, यहाँ से हमने condition देदी है, अब चैसे ही में इसको submit करूँगा, तो data हमारा वापस से post होगा, ठीके, post होने के बाद सारा record as to as मिलेगा, अबर यहाँ पर एक condition लगानी है, अपडेट करने के लिए, इस set के अंदर, डॉलर अंडर और गेट में, ठीके, यहाँ पर क्या मिलेगा, मुझे action मिलगा है, अगर यहाँ पर edit मिलगा है, मेरा report update होगा, वरना मेरा report insert हो जाएगा, ठीके, यह दो चीज आपको अलग से रख का नाम भी क्या होना चाहिए, same होना चाहिए, query, यहाँ पर अपडेट, टेबल का नाम, admin, फिल्ट सेट करने है, सारी फिल्ट, सारी की सारी फिल्ट आपको यहाँ पर क्या कर देनी है, set कर देनी है, ठीके, नेम है, तो यहाँ पर आजएगा dollar, name, command, backward code, पहले फिल्ट बना दो सारी, बना दिक्कत होगे, ठीके, जितने भी फिल्ट आपके पास है, पहले वो आप बना सकते हो, ठीके, ताकि आपको दिक्कत ना हो आगे, ठीके, दो तीन जादे हो इमना नहीं बने, तो यहाँ पर मुझे लखना है, फिर email, यहाँ पर आजएगा dollar email, फिर यहाँ पर है, पासवट पर करना नहीं आपको, ताहरे क्या जाएगी, चेंडर, dollar, जेंडर, hobby, यहाँ पर आज इन में बनार हो इन, यहाँ पर अपर इमीज, और उपर है, अजिन पर बनारर, यहाँ कोना सी जगा पर अपडेट करना तो, वेयर, और यहाँ पर‏ गैन, आईदी, ठीके, और आईड आइईई आपको कहा पर मिल रही है future? गेट के अंदर से मिली रही है तो वहां से आपको डाइरेक्ली चार नमर का डेटा या जो भी आपकी फीड होगी जो भी डेटा मीट जाएगा और ओटोमेटेकली यहाँ पे वह अपटेट कर देगा पर इमेज को अपटेट नहीं करेगा तो इमेज के लिए आपको क्या गराने पड़ेगी अगर आप इमेज शिलेक्ट नहीं करवा हो तो पूरानी इमेज आपको मिलनी चाहिए ठीक है उसके लिए वेक वेडेट आपको यहां पे लगाना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर लिखना है कि अगर इमेज इक्वल इक्वल डू ब्लैंक है तो पहले आपको data fetch करवाना पड़ेगा वापस ठीक है तो data लाने के लिए हमने यहाँ पर query लिखी इती ना select start from वाली तो यही रेखोल आप यहाँ से copy कर सकते हो और यहाँ पर रख सकते हो पर यहाँ पर आपको उसका नाम बदलना पड़ेगा ठीक है आपको नहीं मिल रही है तो image take के अंदर आपकी पुरानी image store हो जाएगी ठीक है अगर आपकी image blank होगी तो अगर आपकी image blank नहीं है आपको क्या करना है तो पुरानी image वो unlink हो जाने चाहिए तो यहाँ पर आपको लिखना है interact unlink ठीक है अनलिंक के अंदर आपको यहाँ पर पाथ देना है images और यहाँ पर आपको देना पड़ेगा dollar to year to of उस image का नाम तो यहाँ आपका पुरे का पूरा validation सही हो गया ठीक है देखते हैं इसके अंदर कोई गणपडी है कि चान नंबर का record मेरे पास है तो जैसे में अप्डेट करूंगा तो कोई changes ने करना से female reading चुरत की जगा नवसारी कर रहाओ यहाँ यहाँ पर इमेज को अप्डेट ने करना सारा record अप्डेट हो गया तो जैसे अप्डेट में जाएगा तो डेट है तो डेट है वान फिमेज नवसारी ठीक है अब में सारा record वापर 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 जैसा था वैसा कर रहा हूं जो फार्स हूं केरें यहां पर मैंना इमीज ला रहा हूं तो जिसी मैं नहीं canvas झीलैक करूगा हमारी विय भी और आडडा हूं चीकि कह रहतिग के देख तो नहीं नहीं हमीज आरना हूं है अगे हमारे फॉह में से पूरा निंवित दिलिटों के नहीं आजने है ठिक छूशा का सारव फॉर्म् हमने टिलिट एक साथ कर दिया किसी की दरिकेटी ऊब दिजों तुक है ऑन्य का सारे मी ऐसे साहिए tota थिक है अब क्या करना है कि जो भी प्मक्षाई का इसे हमने का बना दिया इसके अंदर फूरे फॉर्म को एक साथ हमने इंसर्ट अब्डेट प्मक्षाउय भी बनिखें